गुरुवार की रात नाथनगर मधुसूदनपुर थाना क्षेत्र महमदपुर इलाके में झोला छाप डॉक्टर ने एक मासूम की जान ले ली। मृतक के परिजनों की माने तो विनय तांती के एक वर्षीय पुत्र विनायक कुमार को मामूली सर्दी जुकाम था, जिसके कारण मृतक मासूम की मां सरिता देवी प्राइवेट क्लिनिक चलाने वाले कजरैली निवासी डॉक्टर मृत्युंजय कुमार के पास मासूम को ले गया। डॉक्टर मृत्युंजय ने मासूम को ठीक करने का भरोसा दिलाते हुए बच्चे को इंजेक्शन लगाया। इंजेक्शन लगाते ही बच्चों की तबीयत अचानक ज़्यादा खराब होने लगी और बच्चे ने डॉक्टर के ही क्लिनिक में दम तोड़ दिया, जिसके बाद डॉक्टर मृत्युंजय ने बच्चे और परिजनों को bhagalpur मायागंज अस्पताल में इलाज कराने का भरोसा दिलाते हुए अपने साथ बाइक से bhagalpur ले गया। bhagalpur पहुंचते ही डॉक्टर ने बच्चे को परिजनों के हाथों सौंपकर फरार हो गया,
तो उसको लेके गए तो इसको बोले कि भाई ये यह प्रॉब्लम है तो सुई दिया तो आधा सिरिंज भी नहीं दिया और बच्चा ख़त्म हो गया। तो इसके बाद वो क्या किया, मेरा भैया को और इसको लेकर के चल गया मायागंज। तीन डॉक्टर के पास गया, तीनों डॉक्टर ही तो मर गया है तो उसको कौन गछेगा। तो उसको लेके गया तो वहाँ से मायागंज में वो ले जाके भाग गया। वो वहीं से भाग गया।
जिसके बाद परिजनों ने मृतक बच्चे को लेकर घर वापस आया। घर वापस आते ही गुस्साए परिजनों और ग्रामीणों ने डॉक्टर के क्लिनिक पर हंगामा करना शुरू कर दिया। सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची मधुसूदनपुर थाना पुलिस ने गुस्साए लोगों को शांत कराया और झोला छाप डॉक्टर की गिरफ्तारी की बात कही। ग्रामीणों की माने तो इससे पूर्व में भी झोला छाप डॉक्टर के द्वारा तीन दिल दहलाने वाली घटना को अंजाम दिया है। वहीं मासूम की मौत के बाद परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। सवाल यह उठता है कि आखिर कब तक लोगों को झोला छाप डॉक्टरों से निजात मिलेगा। सवाल यह भी उठता है, क्या हम वाकई स्मार्ट शहर में रहते हैं जहां की स्वास्थ्य व्यवस्था इतनी लचर है। silk tv से नाथनगर संवाददाता सुमित शर्मा की रिपोर्ट।